Raipur airport पर helicopter crash में पायलटों की मौत के बाद अंबेडकर अस्पताल में उनका पी एम हुआ। पायलटों को श्रद्धांजलि देने पहुंचे पूर्व मुख्यमंत्री Dr Raman Singh ने पायलट पांडा के साथ अपने बिताए हुए अनुभवों को साझा किया। उनसे बात की हमारे सहयोगी अंकुश शर्मा ने।
Raipur airport पर देर रात हुए हेलीकॉप्टर क्रैश मामले में दो पायलट्स की डेथ हुई है और उनका पोस्टमार्टम किया गया है। पूर्व मुख्यमंत्री Dr Raman Singh उनको श्रद्धांजलि देने पहुंचे हुए हैं रायपुर में कहारा अस्पताल। उनसे ही एक टिप्पणी, एक प्रतिक्रिया ले लेते हैं कि क्योंकि उनका लंबा अनुभव रहा है। डॉक्टर साहब, एक लंबा अनुभव रहा है आपका भी, और जो पायलट रहे हैं श्री पांडा और दूसरे पायलट, कैसे देखते हैं पूरी घटना?
नहीं, बड़ा अनुभव रहा है साथ में काम करने का। विनम्र व्यक्ति, तकनीकी दृष्टि से बहुत योग्य व्यक्ति, छत्तीसगढ़ के चप्पे को चप्पे को जानने वाला व्यक्ति, जो गोपाल कृष्ण पंड्या को मैं व्यक्तिगत इसलिए जानता हूँ क्योंकि लंबा अनुभव उनके साथ काम करने का रहा, उनके साथ उड़ने का रहा, और आज उनका चेहरा याद आता है। उतना ही विनम्र, उतना ही हंसमुख व्यक्ति। मुझे लगता है कि ये एक बड़ा नुकसान छत्तीसगढ़ का हुआ है।
सर, आज इस मौके पर चूँकि अब वो हमारे बीच नहीं है, कोई इंसिडेंट याद आ रहा है पंद्रह सालों का साथ?
वही घटना हमको हमेशा याद रहता है जब एयर पॉकेट में फंस गए थे दंतेवाड़ा से आते समय, और करीब करीब पचास साठ फीट का ड्रॉप हुआ, अचानक हेलीकॉप्टर नीचे आया, मगर उसके बाद भी मुस्कुराते हुए उसने उन सब दिक्कतों से पार। तो एक अनुभवी पायलट के अंदर जो खुशी खूबी होती है, बिना विचलित हुए इन मामलों को सुलझाने की ताकत होती है, तो ये अनुभव मैंने उनके अंदर देखा था।
सर, अब चूँकि अब घटना दुर्घटना हुई है, डेथ हो गई है, अब इस, इस पूरे मामले में क्या कोई सरकार से कोई मांग करते हैं क्या?
मांग करने की ज़रूरत तो नहीं है कि इस बात को, मगर जो भी घटना होती है, एक्सीडेंट होता है, उसके कारण जानकारी लेना पड़ लेते हैं, तो मुझे लगता है तकनीकी टीम ज़रूर इसकी जांच करके कारण को पता लगाएगी।
पूर्व मुख्यमंत्री Dr Raman Singh जो है वो भी श्रद्धांजलि देने पहुंचे हुए थे और अपने पुराने अनुभव जो है वो याद कर रहे हैं। और उन्होंने कहा है कि जो पायलट रहे हैं श्री पांडा, उनका काफ़ी हंसमुख चेहरा था, विनम्र स्वभाव था, लेकिन ये जो घटना घटी है उसके कहीं ना कहीं इसकी एक जानकारी लेनी चाहिए कि आखिर टेक्निकल क्या फॉल्ट था। वीडियो जर्नलिस्ट प्रमोद देवांगन के साथ अंकुश शर्मा, न्यूज़ स्टेट मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़।